नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आजकल दौरे पर निकले हुए हैं, लेकिन यह दौरा कोई सामान्य राजनीतिक दौरा नहीं है। यह संकेत है कि इस बार जहां-जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए और जहां पर उन्होंने एक भ्रष्टाचार की बड़ी बातें कही है, वहां पर ईडी और सीबीआई करप्शन की कुंडली तैयार करके रखी है। ये ऐसा नहीं है कि संकेत के बाद एक्शन नहीं होगा, क्योंकि पिछले दिनों एक संकेत भोपाल में दिया गया कि महाराष्ट्र में जो चल रहा है उस पर अब आगे बड़ी कार्रवाई होने वाली है और महाराष्ट्र में एक नया खेल हो गया। हालांकि करप्शन के चार्जेज जो महाराष्ट्र में नेताओं के ऊपर लगे हुए हैं उस पर अभी कोई एक्शन हल्की नहीं हुई है। यहां तक कि एनसीपी के कुछ नेताओं पर भी ईडी और सीबीआई ने शिकंजा कसना अभी भी चालू रखा है। लेकिन अब उन्होंने छत्तीसगढ़ में यह बात कही है, तेलंगाना में कही है, राजस्थान में, और फिर एक और स्टेट जहां पर करप्शन की दरिया बह रही है, वहां पर जहां पर हर रोज 3 लाख रुपया का कमीशन लिया जाता रहा है। इन 5 स्टेट के विपक्षी पार्टियों के 5 मुख्यमंत्री की करप्शन की कुंडली तैयार है और पीएम मोदी ने यह संकेत दिया है कि इन लोगों को 3 महीने के अंदर जेल के अंदर आप पाएंगे, क्योंकि ईडी और सीबीआई इनके करप्शन की कुंडली को तैयार करके रखे हैं। और इसलिए पीएम मोदी बार-बार कह रहे हैं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री bhupesh baghel कांग्रेस का एटीएम बने हुए हैं। भ्रष्टाचार छत्तीसगढ़ में इस कदर हावी है कि हर डिपार्टमेंट को खोदो तो वहां पर कोई न कोई भ्रष्टाचार मिल जाता है। हजारों करोड़ रुपए का भ्रष्टाचार यहां हुआ है। यह छत्तीसगढ़ की बात है। ऐसा नहीं है कि छत्तीसगढ़ में भ्रष्टाचार के सबूत नहीं है और सीबीआई और ईडी दोनों कार्रवाई नहीं कर रही है। शुरुआत करते हैं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री bhupesh baghel के बारे में, जिसके बारे में पीएम मोदी ने कहा कि छत्तीसगढ़ के सीएम bhupesh baghel को रोटेशन वाले नीति से कांग्रेस ने बाहर कर दिया। कैसा क्यों किया? क्योंकि bhupesh baghel वो व्यक्ति हैं जो सोनिया गांधी, राहुल गांधी कांग्रेस के लिए फंड इकट्ठा कर रहे हैं, जो कि कांग्रेस के अभी एटीएम बने हुए हैं। मतलब bhupesh baghel के बदले टीएस सिंहदेव को 2.5 साल के बाद इसलिए सीएम नहीं बनाया गया था क्योंकि बघेल तो कांग्रेस के लिए पैसा इकट्ठा कर रहे थे, अपनी जेब भी भर रहे थे और पार्टी के फंड में भी पैसा दे रहे थे। और इसके सबूत ईडी के पास भी है, सीबीआई के पास भी है, जिसमें एक मामला कोल ट्रांसपोर्टेशन को लेकर है। जिस तरीके से तीन लाख से ज्यादा रुपए की पर डे वसूली की बात ईडी ने कही है, उसमें तो साफ दिख रहा है कि bhupesh baghel के खाते में यह पैसा जाता था। इसमें पूरा नेक्सस काम करता था। परमिट के लिए किसी भी जो कोल ब्लॉक के खरीदार हैं उसको एक व्यक्ति से संपर्क करना पड़ता था, वो उसे परमिट दिलवाता था और फिर कोल ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो वहां से हर एक ट्रक गुजरता था उन ट्रकों से कमीशन लिया जाता था और इसके पुख्ता प्रमाण हैं। इसमें छापेमारी की गई, एक आईएएस ऑफिसर समीर बिश्नोई के ऊपर भी छापेमारी की गई, करोड़ों की संपत्ति जब्त की गई है। यही नहीं, तिवारी चाचा भतीजा यानी लक्ष्मीकांत तिवारी, सूर्यकांत तिवारी के घरों पर छापे पड़े हैं और उनके यहां से भी करोड़ों रुपए की संपत्ति जब्त की गई है। सैंतालीस करोड़ के करीब की संपत्ति अटैच भी की गई है। यही नहीं, जो बघेल की डिप्टी सेक्रेटरी सौम्या चौरसिया, उनके यहां से भी बावन करोड़ के लेन देन के सबूत मिले हैं। यानी कि सीएम ऑफिस तक जब यह मामला चला गया तो क्या bhupesh baghel इसमें बचे रहेंगे? क्या bhupesh baghel ने ईमानदारी की कसम खा रखी है कि उसका पूरा डिपार्टमेंट नेता चोर हो और वो ईमानदारी से सरकार चला रहा हो? यह नीति कांग्रेस की पहले से भी रही है। कांग्रेस में जब भ्रष्टाचार चरम सीमा पर थी यूपीए वन और यूपीए टू में, तो उस समय भी कांग्रेस ने मनमोहन सिंह के ऊपर एक खेल खेला था कि मनमोहन सिंह बिल्कुल व्यक्तिगत तौर पर बहुत ही ईमानदार व्यक्ति हैं, चाहे टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला हो या फिर कोल ब्लॉक आवंटन का घोटाला, सारे बड़े-बड़े घोटाले हो रहे हैं, लेकिन मनमोहन सिंह को इसमें से कोई हिस्सेदारी नहीं मिल रही है। कांग्रेस के सारे नेता ईमानदार हैं। यही हाल बघेल के यहां भी चल रहा है। जब बघेल के घर पे छापे पड़ रहे हैं, उसके डिप्टी सेक्रेटरी पकड़ी जा रही है, तो फिर बघेल कैसे बच सकते हैं? यही इशारा पीएम मोदी ने किया है कि अब बघेल का नंबर आने वाला है, क्योंकि कोल आवंटन घोटाले, ट्रांसपोर्टेशन घोटाले में जांच तो चली रही है और एक और नया घोटाला करीब दो ढाई हजार करोड़ का आया है, वो है शराब घोटाला छत्तीसगढ़ के अंदर, जहां पर सरकारी कर्मचारियों सरकार से मिलीभगत करके सारे शराब के ठेके जो थे वहां पर नकली शराब पहुंचाए जाते थे, जिस पर कोई एक्साइज ड्यूटी नहीं दी जाती थी। और इसमें शामिल है कांग्रेस के नेता बघेल भी शामिल हैं, क्योंकि दो हजार ढाई हजार करोड़ रुपया कोई एक छोटा मोटा नेता नहीं खा सकता, कोई मेयर का भाई नहीं खा सकता। ये सारा बंदरबाट हुआ है और इसीलिए पीएम मोदी ने कहा है कि बघेल जो करप्ट नेता हैं जो सोनिया गांधी, राहुल गांधी कांग्रेस के लिए एटीएम बने हुए हैं, अब जल्द ही तिहाड़ में उनके लिए बैरक तैयार किया जा रहा है। जल्द ही गिरफ्तारी होगी, क्योंकि करप्शन की कुंडली सीबीआई और ईडी ने तैयार कर रखी है। उसके बाद उन्होंने संकेत दिया है KCR के बारे में, जो दूसरे मुख्यमंत्री हैं विपक्षी पार्टियों में, वो अपनी पैठ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि कांग्रेस के साथ गठबंधन तो नहीं है, लेकिन एक तीसरा मोर्चा भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बनाने की मुहिम उनकी जरूर चल रही है। और उन्हें भी कहा गया, जो पीएम मोदी ने कहा कि ये सबसे भ्रष्ट मुख्यमंत्रियों में से एक है, क्योंकि इतने सालों में इन्होंने हर विभाग से कमीशन खोरी का एक नया तरीका ईजाद किया है। इसके साथ ही सबसे बड़ा घोटाला जो इस समय का देखा जा रहा है वो तेलंगाना में ही देखा जा रहा है, KCR के राज में देखा जा रहा है, जो है कालेश्वरम लिफ्ट सिंचाई परियोजना। एक लाख बीस हजार करोड़ की यह परियोजना चल रही है, जिसका इनिशियल बजट जब वाईएसआर के समय में था, जब वो सीएम थे, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना एक राज्य था, उस समय अड़तीस हजार करोड़ रुपया था। और इसका जो बजट है धीरे धीरे बढ़ा के चार गुना कर दिया गया, एक लाख बीस हजार करोड़ कर दिया गया। और इसमें जितने ठेके हैं वो KCR के पार्टी के नेताओं के हैं, मंत्रियों के संबंधियों के पास है। और इसमें अस्सी हजार करोड़ रुपए का तो सिर्फ लोन लिया गया है, जिसका इंटरेस्ट रेट छह परसेंट से ज्यादा है। यानी कि राज्य सरकार का पैसा हर बार इस इंटरेस्ट में जा रहा है करोड़ों में, और उसका फायदा KCR के पार्टी के लोगों को, मंत्रियों को और खुद KCR को मिल रहा है। इसीलिए इसके लिए वाईएस शर्मिला, जो कि वाईआरएस कांग्रेस तेलंगाना के प्रमुख हैं, उन्होंने सीबीआई को शिकायत की थी और डीआईजी रैंक के सीबीआई के अधिकारी से इसकी जांच की बात कही थी। और इसके बाद इसकी जांच की पूरी कुंडली तैयार हो रखी है। कभी भी KCR के घर पर छापा पड़ सकता है। ऐसे उनकी बेटी के कविता तो शराब घोटाले में, जो दिल्ली का शराब घोटाला है, उसमें फंसी हुई है। उसके बाद नंबर आता है एक और विपक्ष के सीएम हैं जिनके कुर्सी पर ही आफत आई हुई है। कभी भी चुनाव आयोग से फैसला आ सकता है, गवर्नर के पास से ये फरमान आ सकता है कि आपकी विधानसभा सदस्यता खत्म होती है, आप सीएम के पद से हटो। और वो हैं झारखंड के सीएम Hemant Soren. उनके ऊपर जो स्टोन माइनिंग का बड़े करप्शन का आरोप है, उसमें तो सीधे Hemant Soren शामिल हैं। इसकी जो तिकड़ी थी, यानी प्रेम प्रकाश, बच्चू यादव और पंकज मिश्रा। प्रेम प्रकाश एक मीडियोकर जो कि स्टोन माइनिंग में जो पैसे आते थे वो पैसे बिजनेसमैन को देता और फिर जो ब्लैक मनी था उसको व्हाइट करके Hemant Soren के पास पहुंचाता था, यानी कि दलाल जो बिजनेसमैन और सरकार के बीच का काम करता था और वही ठेकेदारों को भी मैनेज करता था। लेकिन दूसरे एक और था बच्चू यादव, यह फिल्मी स्टोरी की तरह इसको स्क्रिप्ट बनाया गया था और बच्चू यादव एक बाहुबली था जो हर स्टोन के माइनिंग वाले, क्रेशर मशीन वाले, ट्रक वाले सबको धमकियां देता था। और ये धमकी ऐसे नहीं होती थी, यानी तुम अब बिड नहीं डालोगे ठेकेदारी के लिए, क्योंकि यहां पर Hemant Soren की कंपनी ठेके में पार्टिसिपेट करने वाली है और उसी को क्रशर मशीन का ठेका मिलेगा, ढोने का ठेका मिलेगा। और वही बच्चू यादव के अलावा एक और था पंकज मिश्रा, जो ईडी के सामने कबूल कर चुका है कि वो 20 लाख से लेकर 5 करोड़ तक की रकम इधर से उधर किया है, यानी कि वो कुरियर का काम करता था, पैसा पहुंचाने वाला था, जो प्रेम प्रकाश का पैसा बिजनेसमैन तक पहुंचाता था और बिजनेसमैन का पैसा Hemant Soren तक पहुंचाता था। उसने अपने बयान में भी कहा है। और यही नहीं, इसमें एक रवि केजरीवाल भी है जो कि कोषाध्यक्ष हुआ करता था Hemant Soren की पार्टी का, जेएमएम का। उसने भी बयान में कहा है कि पंकज मिश्रा, प्रेम प्रकाश और बच्चू यादव के बारे में तो कुछ न कुछ जानकारी है, लेकिन प्रेम प्रकाश के बारे में तो इतना कहा जाता है कि वो उस मीटिंग में शामिल था जहां रवि केजरीवाल ने साफ तौर पर कहा कि Hemant Soren ने कहा है कि किसी भी मामले के लिए प्रेम प्रकाश का इस्तेमाल करो, ये हमारा सबसे करीबी व्यक्ति है। उसी तरीके से जैसे मनीष सिसोदिया, दिनेश अरोड़ा और विजय नायर का मामला है, केजरीवाल का मामला है कि सिसोदिया ने विजय नायर के बारे में कहा और साथ ही दिनेश अरोड़ा के बारे में कहा कि ये दोनों जो हैं हमारे राइट और लेफ्ट हैंड हैं, आप लोग जितने भी शराब माफिया हैं इन दोनों से कंसल्ट कर सकते हैं। और उस Hemant Soren को भी जेल जाने की तैयारी हो रही है, जल्द ही उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। एक चौथा मुख्यमंत्री जो है वो है Ashok Gehlot, जहां पीएम मोदी हुंकार भर रहे हैं और बार-बार इशारा कर रहे हैं ये गहलोत जादूगर है, ये जादू से पैसे इधर से उधर करता है, पेपर इलीक करवाता है, करोड़ों की हेराफेरी करता है और उस जादू से ही सोच रहा है कि ईडी और सीबीआई का इस्तेमाल इसके खिलाफ ना हो पाए, लेकिन होगा। और Ashok Gehlot के ऊपर तो एक और मामला चल रहा है जिसमें 7 अगस्त को दिल्ली में Ashok Gehlot की पेशी होने वाली है। वो है संजीवनी घोटाले में गजेंद्र सिंह शेखावत जो केंद्रीय मंत्री हैं उनके खिलाफ जो टिप्पणी की थी उसमें मानहानि का मामला चल रहा है और समन जारी हुआ है गहलोत पेश हो और उसको इसके लिए माफी मांगना पड़ेगा। साथ ही इसमें जो क्रिमिनल डिफेमेशन का केस है, कहीं राहुल गांधी की तरह गहलोत भी न नप जाए, लेकिन उसकी भ्रष्टाचार की कुंडली भी निकाली जा रही है और उसमें उसके बेटे वैभव गहलोत का भी नाम है, जिसमें बाप बेटे दोनों की गिरफ्तारी हो सकती है। और पांचवा सीएम तो Arvind kejriwal ही है, जिसके खिलाफ एक नहीं दसियों मामले हैं, हर रोज एक नए नए खुलासे हो रहे हैं। उसका सबसे करीबी मनीष सिसोदिया के सात करोड़ से ज्यादा की संपत्ति जब्त हो चुकी है। बावन करोड़ पर जो ईडी का एक्शन हुआ मनी लॉन्ड्रिंग मामले में, उसमें अब केजरीवाल का नंबर आने वाला है, क्योंकि वसुंधरा में और जो मयूर विहार में फ्लैट मनीष सिसोदिया का है, वैसा ही फ्लैट Arvind kejriwal ने भी वैसे ही ब्लैक मनी से खरीद रखे हैं। और सिसोदिया के माध्यम से, जैसे दिनेश अरोड़ा ने ईडी को बताया और सीबीआई को पहले बताया था, सीबीआई में दिनेश अरोड़ा गवाह है, ईडी ने भी गवाही ली और उसके बाद जो धड़ाधड़ छापे पड़े, बावन करोड़ की संपत्ति अटैच की गई, जिसमें कैश भी है, फ्लैट भी है, और अब केजरीवाल का भी नंबर इसमें भी आ रहा है। शीश महल घोटाला, स्नूप गेट घोटाला, एक नहीं कई ऐसे घोटाले हैं जिसमें Arvind kejriwal के ऊपर एक्शन होने वाला है। यानी अब तक जो ईडी और सीबीआई ने किया, पीएम मोदी ने जो बातें कही, उसमें पिछले आठ सालों से देखें तो एक लाख सत्तर हजार करोड़ की संपत्ति अटैच की जा चुकी है, नौ सौ करोड़ की संपत्ति तो जब्त की जा चुकी है, यानी दो लाख करोड़ से ज्यादा की संपत्ति अभी इन लोगों का, भ्रष्टाचारियों का जब्ती हो चुकी है। और उसके अलावा जो पीएमएलए के तहत पैंतीस सौ से ज्यादा मामले दर्ज हुए हैं, उसमें छापेमारी भी हो रही है, तेईस से ज्यादा लोगों को जेल में भी डाला जा चुका है। और अब नंबर इन पांच मुख्यमंत्रियों का है जिस पर पीएम मोदी का कहर टूटने वाला है और जल्द ही ये जेल की सलाखों के पीछे होंगे। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।